क्या जर्नलिस्म को छोड़ने का समय जर्नलिस्ट का आ चुका है ये सोचने का विशे है और आपको बता दें जैसे ही अर्णव गोस्वामी को सलाखों के पीछे 14 दिन के लिए फेच दिया गया ये सवाल पूरे देश में पूछा जाने लगा कि क्या पत्रकार एक छोड़ने का समय आ चुका है महराइश्ट की सरकार ने जिस तरह से 40 पूलिस ओफिसर्स की टीम बनाकर एक मिशन के तहद ये सोचने पर मजबूर करता है कि आखिर ऐसा क्या हो गया कि एक पत्रकार से सरकार इतनी बुरी तरह डर गई कि सरकार को 40 लोगों की टीम बनाकर खूफिया मिशन की तरह एक ओपरेशन को अंजाम देना पड़ा सोचल मीडिया पर जहां एक तरफ लोग अरनेब के हक में आवाज उठा रहे थे वहीं कुछ लोग ऐसे भी थे जो उन लोगों की बात कर रहे थे जिन लोगों का ये मामला है यानि की आक्षटा नायक जो की शक्स की रिलेटिव हैं जिन्होंने सुसाइड किया है और जिसका ये पूरा मामला 2018 का बताया जा रहा है कुछ तस्वीरें वाइरल हो रही है सोचल मीडिया पर जिन तस्वीरों को आप भी देख सकते हैं शरत परवार के साथ जो तस्वीरें वाइरल हो रही है इन्हें आप ध्यान से देखिए इनमें जो महिला है वो महिला बाद में मीडिया को एक बयान देता हुआ नजर आई है और अपने बयान में उन्होंने ये कहा है कि अर्णम ने उनके साथ गलत किया इसलिए उनके पती और आपको बता रहें, सोचल मीडिया पर एक मैसेज भी जोरो से वाइरल हो रहा है, जिसमें लिखा है खेल समाझ जाओ, इसी ने अरनव पर आरोब लगाया है इंटिरियर डिजाइनर नायक की पत्नी जिसने आत्म हत्या कर ली थी, अचानक मीडिया के सामने आई और आरोब के खिलाफ बोल रही थी, यह अचानक कैसे शुरू हुआ, इसका जवाब दो दिन पहले के इस फोटो में है दो दिन पहले का यह फोटो बताया जा रहा है, जिसमें यह दोनों महिलाएं शरक पवार के साथ नज़र आ रही है, हलाकि कहा जा रहा है कि यह न्याए मांगने आई है, लेकि न्याए मांगने जो आता है, उसके चहरे पर शिकन होती है, दुख होता है खुशी नहीं जलकती, जिस तरह से यह दोनों महिलाएं बहुत ज़़ादा खुश नज़र आ रही है, इसे देखकर ऐसे लगता है कि इन्होंने कोई जंग जीत ली हो और अगली ही फोटो में आप देख सकते हैं कि उनके चहरों पर मास्क है और वो बहुत दुखी नज़र आ रही है अब वो पिछली फोटो में एक्टिंग कर रही है या इस फोटो में ये कहना बहुत मुश्किल है साथ की साथ सवाल उठ रहे हैं कि अगर कोई नयाए मैंगने गया है, दुखी है तो कम से कम दुख की एक रेखा तो इस शक्स के चहरे पर नज़र आने ही चाहिए लेकिन इस दुखी है, परेशान है या नयाए की खोज में है आपको इस खुलासे पर क्या कहना है हमें कॉमेट सेक्शन में बताना बिल्कुल ना भोले और इस तरह के ताज़र तरह दुखी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें